बनावामा एकदम सैली अने खुबज ओचा इंग्रिडियंट थी बनती आ मिठाईवगर तहवारोनी उजवनी अधूरी छे एलो फ्रेंज आजो तमारी साथे शेयर करी इस ट्रैडिशनल गुजराती स्टाइल थी कोप्रापाक नी रसिपी एकदम मिठाईवडानी दुकान जेवो कोप्रापाक घरे बनावता खणो समय लागे छे आने इंग्रिडियंट नू माप केपची चाशनी किटला तार नी लेवी ते नथी समझातू तो आजी आ कोप्रापाक आपणे चाशनी लिदावगर एकदम सैली रित्ती बज़ार जेवो घरे बनावसू तो तेहवारों मा बज़ार करता घणो सस्तो अने स्वार्णिस्ट कोप्रापाक बनावनों शरू करिये नवी रेसिपी सिखवा माटे नेहा कुक बुक गुजराती चैनल ने सब्सक्राइब करो अने साथे बेल आइकोन ने जरूर्थी दबाओ नवा रेसिपी वीडियो साथी पेला जोवा माटे साथी पहला मिठाई वाडानी दुकान जेवो कोप्रापाक घरे बनावनाटे में यान जाड़ा तड़िया वाड़ू नौन स्टिक पैन ली धेलू छे मिठाई बनावती वक्ते हमेशा जाड़ा तड़िया वाड़ा वासन नोच उप्योग करो हवे तेमा एक कप एटले के 250 एमेल जेटलू दूध हैड करी दईए अईया में कोप्रापाक बनावनाटे फूल फेट मिल्क नो उप्योग करे लो छे तमें घरमा रहेला दूधनो उप्योग पर करी शको छो बस हाँ तेमा थी मलाईनो भाग काड़ो नहीं तेने रहवा देवो जेती दूध मा फेट नो प्रमाण वधारे रहे हवे दूध मा एक कप एटले के 210 ग्राम जेटली खांड एड करी दईए अने चमचाने आ रिते हलावता जैने आपने खांड ने दूध मा ओगाड़ी देवा नी छे तो लगबग 3-4 मिनिट जो थाई गिए उछे ने तमें जोई शको छो के खांड दूध मा एकदम सारी रिते ओगड़ी गई छे हवे में आईयां बेक अप एटली के वज़ेन माँ 116 ग्राम जेटलू ताजा नाड़ियां नू जीनू छीन करीली देलू छे अईयां में छीन करती वक्ते नाड़ियां नो फक्त सफेद धागत लिधेलो छे स्कीन नो ब्राउन भाग काढ़ी ना खेलो छे अनि नाड़ियर ना छीन नेमें मिक्सर जार मा पीसी ने जीनू अने एक सर्कु करीली देलू छे जेती कोप्रा पाक बनावती वक्ते नाड़ियर ना अखा टुकडा ना आवे तेने एड करी देए हवे चमचानी मदर्थी आरी ते बद्धिज वस्तुने मिक्स करता जाईए अनि या तमे ताजा नाड़ियर नी जग्या ए सुका कोप्रा नो छीन पन लई शको छो बस सुका कोप्रा ना छीन मा मोईस्चर नू प्रमान न होवा थी ते थोड़ू ड्राई होई छे ते जो तमे शुका कोप्रा नो छीन लेता होई तो तेने एक कलाक माटे थोड़ा गरम दूदमा पलाडी दे जो तो तमारों सुका कोप्रा नो छीन एकदम सौफ्ट थैने कोप्रा पाक माटे तयार थै जसे छेने एकदम सैलू अहीं आपड़े ए वातनू खास ज्यान राखवानू छे क्या आपड़े गेस नी फ्लेम मीडिया मज राखवानी छे अने मिक्षर ने आरीते सत्तत हल्लावता रहवानू छे जेती ते पैंडना तड़िये चोटे नहीं लगबग 10-15 मिनिट जेवू थाई गयू छे अने तमें जोई शको छो के मिक्षर मां थी मोष्चर नू प्रमाण एटले के पाणी नू प्रमाण एकदम घटी गयू छे अने मिक्षर थोड़ू भेगू थावा लाई गयू छे हवे में अरदी चमची केसर ने हाथे थी क्रश करी ने बे चमची गरम दूद मां 10 मिनिट माटे पलाड़ी दिधू तो तमें जोई शको छो के गरम दूद मां पलड़ वाथी केसर नो कलर एकदम सरसावी गयो छे जोई घरमा केसर ना होए तो तमें तेनी जग्याए बज्जहर मां मरतो आर इतनो यलो फूद कलर पन वापरी शको छो तेने एड करी दईए साथे में वनफोर्थ का अबजेकलो माओ लिदो छे माओ कोपरा पाक मां एकदम सरस्वादनी साशे तेने एक बैडिंग पन आपे छे पर जोगरमा माओ ना होए तो तमें वनफोर्थ का अबजेकली घरनी मलाय पन वापरी शको छो क्रीमी कोप्रा पक खावानी तो मज्जा जावी जाए हवे अर्दी चमची एल ची पावडर एड करी देए हवे बद्धी जवस्तों ने मिक्स करी ने मिक्षर ने पाथी 7 मिनिट माटे कुक करी लईए तो लगबग 7 मिनिट जेव थाई गयो छे ने जोई शकोचो के मिक्षर एकदम भेगू थाई ने पैंड नी सपाटी पन छोड़वा लाईगू छे जो तमारे कोप्रा पाथ थोड़ो हाथ बर्फी जेवो जोतो होए तो मिक्षर ने वधू 5 मिनिट कुक करी ले जो जेजी ते एकदम ड्राई थे जाई अने तमारो कोप्रा पाथ बर्फी नी जेम चोसला पड़े वो बने तो तमें जोई शकोचो के कोप्रा पाथ नो मिक्षर एकदम स्टिकी ड्राई अने भेगू थाई ने पैंड नी सपाटी छोड़वा लाईगू छे मिन्स आपड़ू कोप्रा पाथ नो मिक्षर एकदम तयार थे गयू छे हवे आ समय गेसनी फ्लेम बन करी दईए हवे कोप्रा पाथ नो मिक्षर एकदम बर्फी ना फों मा आवे छे के नहीं ते चेक करवा माटे थोड़ू मिक्षर ने आ रिते ठारी लईए अने हात नी मोलड राखेलू अन्य तेमा बटरः पेपर राखी ने तेने थोड़ा घीती ग्रीस करीली देलू छे हवे तेमा गर्मा गरम कोप्रा पाथ ना मिक्षर ने आड करी दईए अने ंचम चानी मदर थी आ रिते तेने एक सर्भू करी लईए तब्डू कोप्रा पाथ नो मिक् आजू बदाम नी कत्रन पन लई शको छो हवे चान्दी ना वरक ने हडवे हाथे कोप्रापाक नी उपर नी सपाटी पर आर इते लगाड़ी दईए तो आपड़ो कोप्रापाक एकदम तयार थे गयो छे हवे तेने बे कलाक माटे रूम टेंपरेचर पर सेट थवा दईए ज तो मैं यहां कोप्रापाक ने ंडी मोल्ड करी ने तेना 1 सर्खा 24 पीस करी लिदा चे जो आस में तमारों कोप्रापाक वदू पड़क सोफ्ट हो औने तेना पीस बराबर ना थाता हो तो तो तेने फरी पाचो लो फिलेम पर कूब करी ले जो अने सेट करी ने पीस करी ले जो अने जो घणी वार कोप्रापाग एकदम हाड थाई गयो होई तो फरी पाच आप बे चमची जेटलू पाणी एड करी ने कोप्रापाग ने लो फिलेम पर कुक करी ले जो तमारों सोफ्ट औने मोढ़ामा ओगली जयेवो कोप्रापाग तयार थाई जसे तो बहिनों जे ने आपड़ों कोप्रापाग एकदम मिठाय वाडानी दुकान जेवो स्वाद मां सूपर टेस्टी होवानी साथे खावा मां एकदम सोफ्ट औने मोढ़ा मां मुक्ताज ओगली जाएवो छे आ कोप्रा पाक ने तमें पात्थी छो दिवसुदी बहार औने 15 दिवसुदी रेफ्रिजरेटर मां राखी ने खाई शको छो तो तहवारों मां घर मां नाना थी लई बद्धाने भावेवो स्वाद मां एकदम टेस्टी औने बज़ार करता घणो सस्तो औने एकदम चोखो कोप्रा पाक आजेज बनावो जो तमने मारी आजनी रेसिपी गमी होए तो मने कमेंट सेक्षिन मां जरूर ठीकेजो साथे मारा वीडियो ने लाइक और फ्रेंड्स मां शेयर कर जो और मारी चैनल ने सब्सक्राइब करवानों ना भूल शो तो फरी मड़ी एक नवी रेसिपी साथ है